शनि केतु मुश्तरका खाना नंबर तीन बहुत अच्छे होते हैं, सब कुछ होना चाहिए था, करोड़पति अरबपति भी हो सकता था ये व्यक्ति, लेकिन चंद्रमा बैठा है। चंद्रमा पैसे की आई चलाई है। चंद्रमा को सिर्फ मन की और घर की शांति मत समझिए, चंद्रमा घर रुपए पैसे की आई चलाई, जिसे लिक्विडिटी बोलते हैं, <clears throat> पैसे का आना जाना, पैसे का करंट बना रहना, ये चंद्रमा ही है। इस कारण से इस शनि केतु मुश्तरका, एक तो शनि केतु के साथ चंद्र आया, तीनों बंदे, <clears throat> और दूसरा जिसकी हम पैसे की बात कर रहे हैं, पैसा आना जाना, वो चंद्रमा ही है। इस वजह से आर्थिक हालात में बस इतना कहेंगे, काम रुकेगा नहीं, परमात्मा गैबी मदद देता रहेगा। लेकिन शनि चंद्र का जो मूल जो है, मतलब आकर्षण, वो पूरी तरफ से लागू ना होगा। अगर चंद्रमा नहीं होता तो हो जाता, ये भी एक सच्चाई है। खाना नंबर तीन का शनि हो, साउथ फेसिंग मकान या पूरब फेसिंग मकान, दक्षिण और पूरब ये दोनों बड़े नुकसान का कारण होते हैं। कभी भी शनि तीन में हो, साउथ और ईस्ट का मकान फेसिंग का नहीं देना चाहिए। और एक सूत्र मैंने पहले ही बोला कि शनि तीन के समय केतु भी तीन में ही या दस में हो तो बड़ा अच्छा राजयोग होता है, अच्छा फल मिलता है। लेकिन चंद्रमा फंसा हुआ है इसलिए कोई फायदा नहीं। शनि तीन वाले को यहाँ पे कुत्तों की सेवा, तीन कुत्तों की सेवा, तीन दुनियावी कुत्तों की सेवा, है ना, नानागर देवता, वो भी दोनों सेवाएं कामयाब होती हैं। कुत्ता पालना बहुत अच्छा असर दे देता है, दुनियावी कुत्तों की सेवा भी बहुत अच्छा असर दे देती है, कामयाब कर देती है, और ये भी आर्थिक हालात में अच्छा असर देती है। शनि तीन वाले को नजर की दवाई ज्यादा से ज्यादा बांटनी चाहिए। अब भाई मैंने तो इसका सिंपल सा एक नियम बनाया हुआ है अपने जीवन में। अमूमन हर शहर गांव में मेडिकल कैंप लगते हैं आंखों के, और मैं अपने बचपन से देखता रहा हूं, और वो एक प्रकार से चैरिटेबल हिसाब किताब में होते हैं। <clears throat> वहां जाके जब भी कहीं ऐसे हालात हों जहाँ पे गरीब लोगों की, तो वहां के डॉक्टर या वो जो भी चैरिटेबल संस्था वो काम सब करवा रही है, <clears throat> उनसे संपर्क करिए और वहां पे आप अपनी सुविधा के अनुसार दवाइयाँ दीजिए। जब भी साल में दो चार बार मौका मिले, शनि तीन तो आंखों पे बुरा असर नहीं डालता है। लेकिन इस टेवे में सिर्फ एक शनि तीन ही आंखों की खराबी का कारण नहीं, इस बात को भी समझ लीजिए। हाँ, थोड़ी सी आंखों की प्रॉब्लम शनि के कारण ये कम कर सकता है, लेकिन इनकी आंखों को कोई फायदा ना होगा, क्योंकि चंद्रमा भी शनि केतु के साथ पिटा हुआ है, इधर सूरज ग्रहण भी बना हुआ है। तो इस टेमे में ये दवाई देंगे या ना देंगे, लेकिन चश्मा तो चढ़ना ही है, आंखों में प्रॉब्लम होनी होनी है। यहाँ कोई ऐसा उपाय कामयाब नहीं है। लेकिन हाँ, किसी का शनि अकेला हो तो इस उपाय से बचाव संभव है। एक और सूत्र इसी में जोड़ देता हूं। वर्षफल के अनुसार शनि कहीं भी आता जाता है किसी साल विशेष में, सिर्फ आप जन्म के शनि को देख के मत सोचिएगा कि इनकी आंखों में दिक्कत होगी ही होगी। व्यक्ति की कम उम्र है तो नहीं हुई हो, है ना, ऐसा भी संभव है। वो शनि दोबारा जब खाना नंबर तीन में वर्षफल के अनुसार आ जाए तब भी क्रिएट करवा दे, उसको भी छोड़ दीजिए। शनि सातवें घर का ऊंच या दसवें घर का अपना ही घर का भी तीसरे में आ जाए तब भी ये काम करवा देता है उस साल विशेष। और अगर इसी तीसरे घर में कोई शनि चालीस पैंतालीस साल की उम्र के बाद आए तो, तो परमानेंट फिर उसको आंखों की दिक्कत करवा ही देता है। ये एक सच्चाई। इस समय पर सबसे कामयाब उपाय मेरी नजर में है कि जब भी किसी का एक चालीस बयालीस के बाद शरीर के धीरे धीरे अंग कमजोर होते चले जाते हैं, शनि तीन में आ जाए और वो इस इस तरीके के हालात क्रिएट कर दे जातक के साथ कि उसकी नजर कमजोर हो रही है, उसको समझिएगा, तो उनको वो दवाई जो आंखों की बांटनी है फ्री में वो तो कर ही दें, साथ ही सुबह सवेरे की लार मुंह से निकाल के आंखों में लगाना शुरू कर।
मेरे ख्याल से 50 से 70-80% तक बेनिफिट हो जाएगा। और मैं ये करवाता हूं, लोगों को फायदा मिलता है। एक्चुअली केतु की मदद है ये भी, ये जो लार है, मैं पहले बता देता हूं, जो हम थूकते हैं अपने मुंह से, ये भी केतु है। हमारे शरीर से निकलने वाला पसीना भी केतु है, हमारी पेशाब में जो लिक्विड आता है वो भी केतु है, इसको भी समझ लीजिए। लार भी केतु है। ये शनि को मदद देके, दवाई तो देनी देनी है, लेकिन फिर परमानेंट ये काम बंदा करता रहे तो उसको काफी बचाव हो जाता है। और आयुर्वेद के सिद्धांतों के अनुसार हमारी लार में कुछ ऐसे बैक्टीरिया होते हैं, और पूरी रात की सुबह जो लार होगी उसमें वो बैक्टीरिया की मात्रा अच्छी होगी, तो आंखों में होने वाले नुकसान या जो मोतियाबिंद वगैरह, ये एक प्रकार की चर्बी वगैरह होती है, तो उसको वो काट देती है, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। और मोतियाबिंद वगैरह जैसे ये जो हालात हैं, चर्बी वगैरह आंखों में पहुंच जाना, और ये लगभग एक 40-45 साल की उम्र के बाद ही होता है, इस बात को भी ध्यान करिए। इसी सूत्र में मैं एक और बात कहता हूं, इस कुंडली से और इस आंखों के कॉन्सेप्ट से बाहर की बात है, मेरे ध्यान आ रही है तो मेरा मन कर रहा है, और मन ही नहीं कर रहा, आप अपने क्लाइंट को बड़ा अच्छा फायदा दे पाएंगे। हकीकत में ये आयुर्वेद का सिद्धांत है। आप ध्यान करिए कि हम लोग कम उम्र में या आज भी गांव देहात के लोग बड़ा नहाते हैं। एक्चुअली हमारे शरीर में हम रोज खाते पीते हैं, जो भी हमारे शरीर में एक प्रकार से गर्मी अंदर रुक जाती है। कोई कहते हैं पित्ते में गर्मी आ गई, कोई कहता है लीवर में फफोले पड़ गए, कोई कहता है किडनी में स्वेलिंग हो गई, या क्योंकि ये सब एक तरीके की छन्नी का काम करते हैं। हमारा लीवर पचाता है, लेकिन किडनी है ना, वो छानने का काम करती है, तो गलत पदार्थ तो चले ही जाते हैं। अब ध्यान करिए, बारिश में नहाना आपके शरीर की गर्मी को सबसे ज्यादा बाहर निकालता है। जब भी शरीर में बहुत ज्यादा गर्म, शरीर के अंगों में अंदर फफोले वगैरह पड़ जाते हैं, और अक्सर होते हैं, हमें पता नहीं चलता, हमें पता चलता है जब वो ज्यादा बुराई पे आ जाते हैं तो हम डॉक्टरों के यहाँ भागते हैं। अमूमन हमारी आंतों से लेके हमारी किडनी के फंक्शन तक, लीवर तक फफोले पड़ते रहते हैं। आजकल बारिश का समय है मेरे भाइयों बहनों, बारिश में जब भी बारिश हो घंटे दो घंटे हो जाए तो आपकी किस्मत, बारिश में जब ठंड लगने लगे ना तब निकल के आइए, आपके सर, शरीर के अंदर की फफोले अपोले खत्म कर देती है, ठंडक देती है। आपको किडनी की प्रॉब्लम नहीं होगी अगर साल में आप दस बार भी नहा लेते हैं, क्योंकि वहाँ जो भी चीज गलत होगी ये ठंडक बारिश के पानी कंटिन्यू घंटे दो घंटे आपके शरीर पे पड़ेगा, आपको ठंड लगने लगेगी। ये एकदम जो हम नहाते हैं ये तो दो चार मिनट का तमाशा है, बात को समझिए। वो घंटे दो घंटे ठंडक कंटिन्यू, ठंडा ठंडा ठंडा, फपोले अपोले नहीं पड़ेंगे, कोई रुकावट आ रही है छन्नी में अंदर, एक चलनी है एक तरीके से, छानने का काम करती है, इसमें बड़ा फायदा देता है आप। और दूसरी बात समझिए, किडनी है क्या, केतु से संबंधित प्रॉब्लम, आयुर्वेद के सारे सिद्धांत ज्योतिष से मैच करते हैं, इस बात को भी समझिए। कुदरती पानी, कुदरती चंद्रमा बॉडी को ठंडा करेगा, केतु जो बिगड़ा हुआ है वो ठंडा हो जाएगा, बस ऐसे फफोले हो जाना, स्वेलिंग हो जाना, यानी कि मेरा सीधा सरल सा कहने का उद्देश्य है, प्राकृतिक बारिश में घंटे दो घंटे नहाना, साल में दस पांच बार नहा लेना, आपके किडनी से संबंधित प्रॉब्लम को कम से कम सौ परसेंट से दस परसेंट पे ले आएगा। इतना जबरदस्त ये उपाय है, बहुत शानदार। इसे उपाय समझें, आयुर्वेद समझें, वो आपकी मर्जी है, लेकिन फायदा देता है। सिर्फ बृहस्पति खाना नंबर सात वालों को नहाने की मत बोलिए, किसी का केतु मंदा हो उसको किडनी से संबंधित, क्योंकि किडनी फंक्शन और हमारी पेशाब की नाली तक केतु की मलकियत है। केतु मंदा होगा तभी इसी प्रकार की फपोले स्वेलिंग वगैरह होंगी, गर्मी रुकेगी तो वो अंदर नुकसान करेगी। अक्सर खान पान ऐसा हो गया है जिसमें हमारे कब्ज वगैरह रहती है तो शरीर में गर्मी भी रुकी जाती है, गैस एसिडिटी है ना। केतु की बुराइयों को चंद्रमा साफ कर देगा ज्योतिष, और आयुर्वेद कहता है कि शरीर में ठंडक पहुँच जाएगी, दोनों मिले जुले। महिलाओं को पांव में चुटकी या पाजेब के रूप में चांदी क्यों डाल दी जाती है? श्रृंगार में भी है वो, लेकिन आयुर्वेद के अनुसार चांदी की तासीर ठंडी है। हमारी महिलाओं को, हमारी बहन बेटियों के पांव गलत रास्ते पे ना जाएं, उनके भटकाव टेंशन ना हो ज्यादा, इसलिए चांदी से ठंडा किया गया है। ये आयुर्वेद का सूत्र है, इसको समझिए। वैसे ही सभी को बारिश में नहाना चाहिए। चलिए अब हम कुंडली पे आ जाते हैं।
तीन कुत्तों की पालना, दुनियावी तीन कुत्तों की पालना, तीन कुत्ते घर में रखना, और नहीं तो शनि तीन हो तो केतु को यानी कि तीन कुत्ते की फोटो भी लगा सकते हैं ब्लैक एंड व्हाइट, जो कि शनि चंद्र के ही कलर ब्लैक एंड व्हाइट यानी कि नीच के केतु के हैं, लेकिन उसका इस्तेमाल वहां भी होता है। बंदर, माफ करना, कुत्ते की मूर्ति भी रखी जा सकती है, लेकिन कुत्ते पाले जाएं तो अच्छा है। और दुनियावी कुत्तों की भी सेवा जरूर करते रहिए। अगर कोई दुनियावी कुत्ता एक आध यानी कि देवता आपके यहाँ रहने लगे अच्छा है, साला आपके यहाँ रहने लगे अच्छा है, है ना। वो तो माहौल पे डिपेंड करता है, लेकिन जबरदस्ती तो नहीं रख सकते। नजर की दवाई बांटी है शनि तीन के लिए। शनि तीन के समय एक और बड़ी बुराई उठती है साउथ के मकान। वैसे तो साउथ और ईस्ट का मकान दोनों ही नुकसानदायक है शनि तीन के समय, लेकिन बहुत बड़ी बुराई होती है मौतों के रूप में। शनि तीन के समय मकान आपका साउथ फेसिंग हो और किसी कारण विशेष से कोई पत्थर की स्थापना पहले से हो या आपने कर दी हो साउथ फेसिंग मकान के दरवाजे के आसपास, तो भैया परिवार में मौतें तक होती है। और lalkitab तो ये कहती है कि चालीस बयालीस दिन में कुछ की तीन मौतें हो जाएंगी। लेकिन शनि तीन के समय घर में अंधेरी कोठरी कायम रखना, अंधेरी कोठरी, अंधेरी कोठरी क्या है? जिसमें सूरज की सनलाइट डायरेक्ट ना आती हो, सूरज की किरणें सीधा प्रवेश ना करती हो, ऐसी कोठरी होना शनि तीन की बुराई को रोक देगा, आर्थिक हालात में सुधार करेगा। शनि तीन के समय सूरज एक या सूरज पांच या सूरज खुद ही शनि के साथ तीन में बैठ जाए तो बड़ा मंदा असर होता है शनि का और साथ में केतु का भी। इस बात को समझ। केतु और शनि, मैं इस टेबल में शनि और केतु साथ होने की वजह से नहीं बोल रहा हूं, ये सब अकेले शनि पे बोल रहा हूं। इसमें शनि के साथ बैठे हुए ग्रहों को भूल जाइए, सिर्फ शनि तीन में हो, सूरज एक में हो, खाना नंबर एक, सूरज खाना नंबर पांच में हो, सूरज पांच शनि तीन, औलाद की उम्र पे तक भारी होता है। इस बात को ध्यान करिए। औलाद की उम्र में भारी क्यों होता है? क्योंकि शनि के साथ साथ केतु का भी मंदा असर हो जाता है। शनि तीन और सूरज पांच, औलाद पे भारी, नर औलाद पे भारी।
और उसका सिर्फ इतना कारण है कि शनि के साथ साथ केतु भी मंदा हो जाता है, क्योंकि शनि तीन के समय सबसे ज्यादा मददगार ग्रह केतु है शनि का। इसीलिए कुत्ते और दुनियावी कुत्ते और कुत्ते की पश्चिम में फोटो या मूर्ति कुत्तों की, तीन कुत्तों की लगाने को बोला गया है। समझने की कोशिश करिए। शनि तीन सूरज पांच औलाद पे भारी, क्योंकि खाना नंबर पांच औलाद से संबंधित। और यह भी है कि शनि तीन में बैठ के पांच पे अटैक करता है। शनि की दृष्टि होती है खाना नंबर तीन में पांचवें को देखने के लिए, यह भी नियम। इसीलिए एक सूत्र मैं अक्सर बोलता हूं कि सूरज देखे शनिचर को तो शुक्र का नाश, लेकिन शनि देखे सूरज को तो केतु मंदा हो जाता है। वो नियम यहां अप्लाई होता है, शनि तीन सूरज पांच, ऐसे समझ लीजिए। इस टेबे में ऐसा नहीं है, ये भी सच है। इस टेबे में तो शनि की दृष्टि सूरज पे आ रही है, बेचारा सूरज तो राहु के साथ पहले ही मरा पड़ा है, लेकिन शनि की दृष्टि सूरज पे आने के कारण और शुक्र दसवें में होने के कारण इनके शादीशुदा जिंदगी के सुख अच्छे हो जाएंगे, इनकी पत्नी का इनको सपोर्ट मिल जाएगा। लेकिन शुक्र दस इनको तो अपने समय में गड़बड़ घोटाला कर ही जाएगा। शुक्र की अपनी एक तासीर है खाना नंबर दस में, खासतौर से चरित्र से संबंधित। गोदान बहुत अच्छा उपाय है, चरित्र को नेक रखना बहुत अच्छा उपाय है, ये भी सच है। तो इसी टेवे पे अंधेरी कोठरी रखना बहुत अच्छा रहेगा। सूरज एक पांच तीन में होगा तो शनि के साथ साथ केतु का भी बुरा असर हो जाएगा। और शनि तीन में हो, चंद्रमा दस में हो, जो कि इस टेवे में नहीं है, तब भी बड़ा मंदा असर होता है। बेचारा चोरी डकैती भी कर ले तब भी गरीबी का कुत्ता भौंकता रहता है, इस तरीके से समझिए। और शनि तीसरे के समय शनि के साथ उसके दुश्मन हो, जैसे अभी सूरज की बात हुई मंदा, चंद्रमा भी शनि का दुश्मन ही है भाई, इस बात को भी समझ लीजिए। शनि के साथ खाना नंबर तीन में जब भी उसके दुश्मन गिरोह होंगे तो नुकसान होता है, चोरी वोरी तक के हालात पैदा हो जाते हैं, इस बात को समझिए इस तरीके से। अब इसके बाद थोड़ी सी बातें खाना नंबर तीन की क्वालिटी पे कर लेते हैं, और इसमें मैं आप लोगों से कुछ पूछना भी चाहूंगा, उत्तर देंगे मुझे अच्छा लगेगा, क्योंकि हम सभी सीख ही रहे हैं, ये भी ध्यान कर लीजिए।
ज्योतिष एक ऐसा विज्ञान है, सैकड़ों साल भी सीखते सीखते व्यक्ति सौ परसेंट पारंगत नहीं हो सकता। इस बात को ध्यान करिए। इसलिए क्योंकि मैंने पीछे खाना नंबर एक दो तीन पे खूब चर्चा की है आप लोगों से और आप लोगों ने पसंद की है, तो इसलिए अब तीसरे घर के बैठे हुए घरों को खाना नंबर तीन से जोड़िए। तो मैं पहले कुछ बातें बोलता हूं, फिर आप लोग बोल सकते हैं आराम से। खाना नंबर आठ की मार से खाना नंबर तीन के ग्रह बचाएंगे। खाना नंबर आठ की मार, अब आठ में तो बुध बैठा ही है ना, है ना। बुध की बुराई से अब कौन बचा रहा है? खाना नंबर तीन। लेकिन फिर भी अगर हम किताबी सूत्र बोले कि मौत नहीं तो गर्दिश होगी, पर जान जाने का खतरा ना होगा। अब घर तीन की कुछ सिफ्त यानी कि क्वालिटी, उनको समझिए। घर तीन की सिफ्त पौरस शक्ति, मर्दानगी। घर में फलदार पौधे, ये जस्ट पिछली क्लास में ही बात हुई है, ध्यान कर लीजिए। आप सभी से रिक्वेस्ट है, विनती है, हाथ जोड़ के बोलिएगा। फलदार पौधे, जातक कोई भी कितना न्याय पसंद है, या यूं समझ लीजिए जातक कितना इंसाफ पसंद है, जातक के जीवन में संघर्ष कैसा होगा?
साहब संघर्ष बहुत ज्यादा होगा।
जी बिल्कुल। यह घर अच्छा तो भाइयों की हालत अच्छी, मंदा तो भाइयों की हालत खराब। शनि तीन में नगद की दिक्कत तो देता ही है, पर जायदाद पे बुरा असर नहीं देता। और शनि तीन के लिए भी मामूली से उपाय से सुधार संभव हो जाता है, कोई आफत नहीं है। शनि तीन को देख के घबराइए मत। साउथ फेसिंग मकान ना हो, और साउथ फेसिंग के खास तौर से कोई पत्थर स्थापित ना हो, ईस्ट का मकान ना हो, है ना। मामूली से उपायों से आसान तरीके से हम बच सकते हैं।
गुरुदेव अगर ईस्ट का मकान हो तो फिर उस केस में क्या सॉल्यूशन होगा?
जी,
ईस्ट फेसिंग मकान हो तो फिर?
ईस्ट फेसिंग,
जी।
देखिए मैं यहाँ पे गोपीचंद जी बोल रहे थे ना, हाँ गोपीचंद जी समझने की कोशिश करिए।
हाँ जी, हाँ जी गुरुदेव।
अगर आप lal kitab वास्तु यानी कि मकान कुंडली को देखेंगे तो दरवाजा एक प्रकार से सूरज का प्रतिनिधित्व करता है। खाना नंबर एक भी सूरज है, खाना नंबर पांच भी सूरज ही है, और खाना नंबर आठ और साउथ का दरवाजा, दरवाजे पे सूरज का असर हमेशा होता है। ईस्ट एक पांच, साउथ आठ और तीन। मैं यहां पे अभी दीवार वीवार पे नहीं जा रहा हूं, समझिए। अब समझिए, सूरज एक शनि तीन मंदा असर, साउथ ये पूरब से हो गया, पूरब फिर पांचवा घर, सूरज पांच शनि तीन, वहां तो औलाद के संबंधित हो गए। सूरज शनि खुद तीन तो भी शनि मंदा, और सूरज आठ यानी कि साउथ का दरवाजा, आठवें घर की तो टक्कर लगती है ना तीसरे को। आज इस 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 कंडीशन में आठ और तीन में एक कल एक एक्चुअली उस क्लाइंट से मैं बीच में जानबूझ के मैंने उसका नंबर ब्लॉक कर दिया है। बहुत बड़ा राजनेता है, उसकी मिट्टी खराब हुई है, उसके शायद आप लोग टीवी देख रहे होंगे तो उसकी बड़ी बुराइयां, वो एक थानेदार से लड़ गया है, आगरे का ही सांसद है शायद,
हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ। हाँ हाँ सही कह रहे हो। हाँ वीडियो वायरल हो रहा है।
वो मेरा ही क्लाइंट है, लेकिन मैं पाँच छह महीने से बात नहीं कर रहा हूं, मैंने नंबर ब्लॉक कर दिया है उसका। टीवी पे सभी बड़े चैनल पे चल रही है, मैंने उसका नंबर ब्लॉक कर दिया है, तो मेरी उससे बात नहीं हो पा रही है। जानबूझ के कोई मेरे उसके साथ थोड़े संबंध ऐसे थे, लेकिन उसने थोड़ी संबंधों की परवाह नहीं की, तो मैंने साले का नंबर ब्लॉक कर दिया। सांसद होगा अपने घर का, मेरा क्या लेगा भाई। टीवी पे कल से ये घटना बड़े सगुफे के साथ चल रही है, सारे अच्छे चैनल दिखा रहे हैं। अब देखिए, मैंने दरवाजे को जोड़ा सूरज से, खाना नंबर एक पूरब, खाना नंबर पांच पूरब और खाना नंबर तीन और आठ साउथ। तो दरवाजा है ना जो हमारे घर का मुख्य द्वार, वो सूरज से संबंधित है। इसलिए यह शब्द कहा गया कि सूरज दरवाजा दोनों को जोड़ लीजिए आप लोग, सूरज एक, सूरज तीन, सूरज पांच मंदा असर देगा। और साउथ का दरवाजा है तो वो भी सूरज से संबंधित है, और साथ में पत्थर गड़ा तो सूरज शनि फिर आठ का असर दे जाएंगे। पत्थर क्या है, पहाड़ क्या है, अरे शनि तो है, पॉइंट समझिए। और सूरज शनि खाना नंबर आठ का फलादेश पढ़ेंगे तो आप हिल जाएंगे, बहुत ज्यादा मंदा है। आप समझने की कोशिश करिए, ये मंदे हालात पैदा हो जाते हैं। अब यहां तो बस शनि केतु के चक्कर में सबसे बड़ी बुराई जो हुई है वो ये हुई है कि चंद्रमा फंस गया है। बस इस टेबल को गौर से देखेंगे, यहां पे सबसे बड़ा तमाशा ये है।
खाना नंबर तीन पत्नी प्रेमिका के हालात भी बयान करता है मेरे भाइयों, ये भी खाना नंबर तीन से संबंधित है। खाना नंबर तीन का आंगन यानी कि सेहन खाना नंबर ग्यारह, यानी कि जब कोई बोल रहा है
गुरुदेव पति पत्नी प्रेमिका के कैसे है, मतलब तीसरे घर से है?
जैसा घर होगा वैसे संबंध होंगे ना। सिर्फ प्रेमिका को या पत्नी को शुक्र या खाना नंबर सात से ही नहीं काउंट किया जाता, उनसे होने वाले संबंध।
मतलब सन।
अरे भाई, खाना नंबर तीन आपके बाजुओं की ताकत है,
हाँ, बाजू की ताकत है, छोटे भाई बहन हो गए।
आपकी पत्नी क्या है, आपकी बाजुओं की ताकत होती है, आपका जीवन साथी भी आपका सिर्फ भाई नहीं होता है।
हम्म,
भाई अपना परिवार बना के अपना अपने बीवी बच्चों का ज्यादा ध्यान रखता है,
हम्म, हाँ, ये तो बात सही है।
लेकिन पत्नी की मजबूरी होती है, वो ना चाहते हुए भी आपके साथ दीवार बन के खड़ी होती है।
गुरुदेव प्रेमिका।
अरे भाई, प्रेम का भी अच्छी मिलेगी बुरी मिलेगी, वो भी खाना नंबर तीन से ही संबंधित है। प्रेम का कितना सहयोग करेगी, आपकी कितनी मदद करेगी, आपकी बाजू बन के आपके साथ लड़ेगी या नहीं लड़ेगी।
अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक ठीक।
<clears throat> जो भी इस दुनिया जहान में, इस सूत्र को ऐसे समझ लीजिए, मैं थोड़ा खोल देता हूं, जो भी इस दुनिया जहान में आपका मददगार है उसका संबंध खाना नंबर तीन से जरूर होगा। उसका कारण खाना नंबर तीन बुध की जमीन पे मंगल का महल या किला है। मंगल आपका बाजुओं की ताकत है, मंगल के कारण ही संघर्ष करने की क्षमता बढ़ती है। अब आगे समझ में खुला?
जी गुरुदेव।
ऐसे मैं जितना कह रहा हूं ये शब्द आखिरी नहीं है, इनमें बहुत कुछ जोड़ा जा सकता है, लेकिन ये आराम से तसल्ली से बैठ के रिलैक्स होके एक एक चीज जोड़िए। इसलिए जी चंद्रशेखर जी बोलिए, कुछ कहना चाह रहे हैं?
सर ये मैं कहना चाह रहा हूँ गुरुजी, ये जो मंगल के घर पे कहेंगे हम, तीसरा घर पक्का घर मंगल का, और मंगल बाजू में भी कह रहे हैं और भाई भी कह रहे हैं हम, तो शनि और राहु केतु का आपस में संबंध बन रहा है यहाँ पे, तो ये कहें कि भाई के साथ कुछ ताल्लुकात में कमी या बाजुओं में कुछ दर्द वगैरह कुछ इस तरह से।
ये मैं खोल दूंगा, अभी थोड़ी देर में खोल देता हूं। मैंने निशानियां पूछी हैं इसी वजह से मैं खोल देता हूं। आपके क्वेश्चन का जवाब बस अभी दे रहा हूं।
ठीक, ठीक है सर, thank you sir.
ठीक, जी जी, मैं समझ रहा हूं। देखिए, खाना नंबर तीन का सेहन, तीन का आंगन ग्यारह को माना जाता है, और तीन और ग्यारह के दोनों के हालात देखने के लिए बुध की स्थिति देखो।
खाना नंबर तीन और ग्यारह दोनों के संबंध देखने के, दोनों के हालात, खाना नंबर तीन, खाना नंबर ग्यारह, इन दोनों के हालात के लिए बुध को देख लो। और खाना नंबर तीन के हालात के लिए समझिएगा, बुध शनि मंगल के हालात देख लो टेमे में कैसे। ये इस खाना नंबर तीन में एक तो मैंने पहले बोल दिया आपसे कि भैया चंद्रमा की कलाकारी है, बुध शनि केतु के साथ चंद्रमा फंस गया, चंद्रमा पैसे की आई चलाई है। अरे भाई बुध भी तो आठ में चला गया। अब ग्यारहवा क्या है? आय, इनकम, है ना? चंद्रशेखर जी समझ में आया? ग्यारहवा इनकम। अब वहां पे, वहां पे आप दूसरा पॉइंट समझने की कोशिश करो, बुध को देखो। लेकिन शनि केतु एक कुदरती एक गैबी मदद जरूर दे रहे हैं साहब, ये सच्चाई है। खाना नंबर तीन और ग्यारह दोनों के, खाना नंबर तीन और ग्यारह दोनों के मुश्तरका हालात के लिए बुध को देखो, और खाना नंबर तीन को अकेला देखना है तो बुध, शनि और मंगल के हालात देखो। शनि तीन में ही है, केतु की सपोर्ट ले रहा है, मंगल सातवें घर में ठीक ठाक बैठा है, लेकिन वो बुध के कारण से, बुध बेचारा आठ में बैठा हुआ है। तो खाना नंबर तीन और ग्यारह का जो कॉम्बिनेशन बनता है ना रुपए पैसे के लिए, आर्थिक हालात, रईसी के लिए, उसमें बुध भी कारण बन गया है। अरे दौलत आती ग्यारहवें से, भाग तीसरे से जाती है, भगाने वाले तो बैठे हैं, आने वाला खाली है। दोनों को मिला जुला के अगर देखने की कोशिश करें तो बुध आठवें में बैठा है, है ना। ये भी एक कारण है इस सब। लेकिन ये शौकीन मिजाज है, खर्चा करने में अच्छे हालात होंगे इनके, ज्यादा फिक्र कर नहीं करेंगे ज्यादा आप ये, क्योंकि निफ्स उम्र के बाद है ना ज्यादा हार्ड।